तो now we will see how general misuse of testing results. जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम ये देख रहे थे कि करिकुलम पे क्या असरात हैं, नेगेटिव असेसमेंट, बच्चों के ऊपर क्या है, हमारे प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स पे क्या है, और ये कि बच्चों के दाखिले के वक्त जो प्लेसमेंट के वक्त मसाइल पेश आते हैं वो क्या हैं। और अब हम ये देख रहे हैं कि ये डेटा गलत इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। So over reliance on test score. पहली बात तो ये है कि किसी भी बच्चे की असेसमेंट के लिए अगर आप टेस्ट स्कोर पे रिलाई कर रहे हैं तो आप ठीक नहीं कर रहे। टेस्ट एक वन टाइम एफर्ट थी उसको मापने की, बच्चे को वन टाइम में नहीं मापा जा सकता, उसको मुसलसल ऑब्जर्व किया जाना चाहिए और तमाम ज़िंदगी के पहलुओं में उसको देखा जाना चाहिए। किसी एक जगह पर किसी एक टेस्ट पे जजमेंट नहीं दी जा सकती। Misinterpretation of test result, और फिर जो टेस्ट के रिजल्ट्स आए हैं उससे आप उनको मिस इंटरप्रेट करते हैं, आप गलत मतलब निकालते हैं और आप इसके बेसिस पे बच्चों को भी मायूस करते हैं, उनके पेरेंट्स को भी मायूस करते हैं और ख़ुद को भी मायूस करते हैं, क्योंकि एज ए टीचर भी आप समझते हैं कि ये बच्चा तो आगे नहीं चलेगा, जबकि आप नहीं समझते कि हमेशा बच्चा टेस्ट पे एक जैसा बेहतरीन परफॉर्म नहीं कर सकता। बहुत से ऐसे फैक्टर हैं जो उसको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, डिस्टर्ब कर सकते हैं, तो आप रिजल्ट्स पे रिलाय इस तरह से नहीं कर सकते। Use of test for unintended purposes, और कई दफ़ा हम क्या करते हैं, पूरी दुनिया के अंदर जो टेस्ट के रिजल्ट्स इकट्ठे किए जाते हैं, पूरा जो डेटा बनाया जाता है, वहाँ भी बहुत सी ऐसी पॉलिसीज़ बनती हैं जहाँ developed countries, under developed countries, poor countries को अलग अलग सेग्रीगेट किया जाता है on the basis of the results, और फिर मुख्तलिफ पॉलिसीज़ बनती हैं और फिर वहाँ पे मुख्तलिफ इकोनॉमिक डिसीजंस होते हैं जो किसी सूरत में भी इक्विटी पे बेस नहीं करते या इक्वालिटी पे बेस नहीं करते, बल्कि टेस्ट रिजल्ट्स के बेसिस पे अननेचुरल और इनअप्रोप्रिएट पॉलिसीज़ बनती हैं। तो टेस्ट बायस, अब टेस्ट बायस जैसे मैंने अर्ज़ किया ये है कि क्या सारे लोगों के लिए एक टेस्ट चलेगा? अगर आप समझते हैं कि क्लास वन के बच्चे को इतने फंक्शन मैथमेटिक्स के, साइंस के, लैंग्वेज के आ जाने चाहिए, ख़ास तौर पे हमारे यहाँ चूँकि हम बाईलिंगुअल सिस्टम है, उर्दू भी पढ़ा रहे हैं, अंग्रेज़ी भी पढ़ा रहे हैं, तो क्या अंग्रेज़ी की उतनी चीज़ें आ जानी चाहिए जितनी इंग्लैंड में या यूएसए में बच्चे को आ रही हैं? Is it possible? उनकी तो वो नेटिव लैंग्वेज है। तो हमारे यहाँ हम उनके साथ मुकाबला करेंगे या किसी और के साथ, जबकि हम अपनी ज़बान को उस तरह से नहीं देखेंगे।
तो सारा जो ये जो ये टेस्ट बायस है वो यही कल्चरल डिफरेंसेस हैं, वो कल्चरल बायसेस हैं। जो टेस्ट हमने खुद नहीं बनाया, जो हमारा इंडिजिनस टेस्ट नहीं है, अगर हम उसको इस्तेमाल नहीं कर रहे तो हम अपने बच्चों के लिए खुद बायस क्रिएट कर रहे हैं। So failure to consider multiple sources of information. जैसे मैंने अर्ज किया कि हम सिर्फ पेपर पेंसिल टेस्ट लेके फैसला कर लेंगे ये बच्चा इस काबिल है, ये जी ज़हीन है, ये नालायक है। दर हकीकत उसकी शख्सियत के बाकी सारे पहलू, उसकी इमोशनल इंटेलिजेंस, उसकी सोशल डेवलपमेंट, उसकी मॉरल डेवलपमेंट और ये बाकी सारी चीज़ें तो हमने देखी नहीं। हम उसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग को नहीं देख रहे। हम कहते हैं जी फलां फंक्शन उसको आने चाहिए, आते हैं तो ठीक है, नहीं आते तो फिर वो नालायक। इस तरह के डिसीशंस किसी बच्चे की सारी उम्र ख़राब कर सकते हैं। सो हमें चाहिए कि हम टेस्ट को इस तरह की जजमेंट के लिए यूज़ ना करें। The lack of understanding of test limitation. जैसे कि मैंने अर्ज किया कि वो जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे भी बनाए जाते हैं, वो लोग क्लेम करते हैं कि वो बच्चों को मेज़र कर लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं। जब तक होलिस्टिक डेवलपमेंट और सारे पोटेंशियल बच्चों के मेज़र नहीं हो जाते तो ये सारे क्लेम्स जो हैं वो गलत, और हम अगर उसके ऊपर डिसीजन लेंगे हमारे डिसीजंस भी गलत होंगे। सो लिमिटेशंस होती हैं हर टेस्ट की। जैसे मैंने अर्ज किया, हो सकता है उसकी वैलिडिटी ठीक ना हो, रिलायबिलिटी ठीक ना हो, और ये कि जो इंडिकेटर्स वो हमारे कल्चर्स के अंदर वो यूज़ नहीं हो रहा है, हमारे कॉन्टेक्स्ट के अंदर वो यूज़ नहीं हो रहा है, तो हम फिर भी इनअप्रोप्रिएट रिजल्ट्स हासिल करेंगे। Misuse of norm reference test. अब जैसे मैंने अर्ज किया कि एक ही लाठी से सबको हाँकना, एक नॉर्म रेफरेंस पे पूरी दुनिया के बच्चों को मापना बिल्कुल गलत। अफ्रीकन बच्चे कुछ और होंगे, पाकिस्तानी कुछ और होंगे, यूएसए के बच्चे कुछ और होंगे, कोरियन बच्चे कुछ और होंगे। कैसे हो सकता है कि सारे एक तरह से परफॉर्म करें? कैसे हो सकता है कि शहर के रहने वाले, देहात के रहने वाले बच्चे एक तरह से परफॉर्म करें? उनके एक्सपोजर्स ही एक जैसे नहीं हैं और आप सबके ऊपर एक नॉर्म को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। Then inappropriate use of cut off scores, जैसे हमने पहले मेंशन किया कि आप ये उन्हीं स्टैंडर्ड्स के बेसिस पे ही आप डिसाइड करते हैं ना कि बच्चे को क्लास में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, किस क्लास में जाना चाहिए। तो ये फैसले भी गलत, क्योंकि बच्चे के पोटेंशियल के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता कि वो आने वाली ज़िंदगी में क्या करेगा। कुछ बच्चे बहुत छोटे बचपन में अभी शाय हैं, अभी वो इन प्रैक्टिस नहीं है, वो सोशल नहीं है इतने, तो वो ज़्यादा उस तरह से सीख नहीं सकते। लेकिन जैसे ही वो एक्सेप्ट कर लेते हैं अपने इर्द गिर्द की कम्युनिटी को और एनवायरनमेंट को और थोड़ा यूज टू होते हैं, तो बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म करते हैं।
और बाज़ बच्चे जो बचपन में लगता है कि बड़े तेज़ हैं वो बाद में स्लो हो जाते हैं। हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं कि कोई बच्चा आने वाली ज़िंदगी में क्या करेगा? या हम पहले दिन ही पेरेंट्स को कैसे मायूस कर सकते हैं कि आपका बच्चा तो इस काबिल ही नहीं है कि दूसरों का मुकाबला कर सके। हमने खुद सुना है असातिज़ा को ये कहते हुए कि आप इस बच्चे से ये उम्मीद ना रखें कि ये मैट्रिक में जाके या दसवीं जमात में ये अच्छे नंबर हासिल करेगा। और ये अर्ली डिसीजन है। अर्ली डिसीजन किसी भी टेस्ट के बेसिस पे नहीं लिया जा सकता। Then use of test in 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 appropriate context. हमारा, जैसे मैंने अर्ज़ किया, हमारा कॉन्टेक्स्ट ही और है। हम अपने कॉन्टेक्स्ट में किसी इंटरनेशनल टेस्ट को यूज़ करेंगे तो उसके नताइज कभी भी अच्छे नहीं निकल सकते। और हमें करना ये है कि अपने इंडिजिनस टेस्ट बनाने हैं, हमें अपने इंडिजिनस इंटेलिजेंस टेस्ट बनाने हैं, हमें प्लेसमेंट टेस्ट अपने बनाने हैं, और वो टेस्ट सिर्फ इस बात पे मबनी हो कि बच्चे की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ इतनी हो गई हैं कि उसके अंदर एक्सेप्टेंस आ गई है, इंस्ट्रक्शंस वो समझ सकता है, वो सुन सकता है, वो जवाब दे सकता है और वो डिसिप्लिन का मुजाहरा कर सकता है। लेकिन किसी तरह के प्री कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो किसी टेस्ट का मयार बनाना दुरुस्त नहीं है। जब तक हम अपनी असेसमेंट को फ्लेक्सिबल नहीं करेंगे तब तक हम अपने बच्चों की अपॉर्चुनिटीज़ को खोते रहें।